नमस्कार, मेरा नाम रिधी है, मैं कक्षा पांच की छात्रा हूँ देश प्रति वर्ष 26 जुलाई को कारगिल युद्ध की वर्षकांट मानता है 1957 के युद्ध में मूँ की खाने के बाद पाकिस्तान ने भी एक ऐसा ही चद्म हमला कारगिल में 1999 के दौरान किया 18,000 फीक की उंचाई पर कारगिल का यह युद्ध तकरीबन दो माह तक चला भारती सेना ने अदमे साहर से जिस तरह दुश्मन को खदेडा उस पर हर देश वासी को गर्व है हिमाचल प्रदेश की वीर भूमी में जन्में क्याप्टेन विक्रम बत्रा जग पहली जून 1999 को युद्ध के लिये गए तो उनके कंधों पर राष्ट्रिय श्री नगर लेह मार्ग के बिलकुल ठीक उपर महत्पुपून चोटी एक्क्यामंत्र चालीस को दुश्मन से मुप्त करवाने की जिम्मेदागी थी यह दुर्गन छेत्र एक चोटी ही नहीं थी यह तो करोणों देशवासियों के सम्मान की चोटी थी जिसे काप्टन विक्रम बत्रा ने अपनी वह अपने साथियों की वीर्दा के दम पर 20 जून 1999 को अपने कबजे में कड़ लिया उनका रेडियो से विजई दिल मांगे मोर जब देशवासियों को सुनाई दिया तो हर देशवासियों की नसों में जोश भर गया घायल लेफ्टिनेंट नवीन को बचाते समय जब कैप्टेन विक्रम बत्रा के गोली सीने में लगी तो भारत के लायल ने भारत मा की जय कहते हुए आखरी सास ली इसके बाद 15 अगस्त 1999 को कैप्टेन विक्रम बत्रा को परमवीर चक्र से नवाजा गया कैप्टेन विक्रम बत्रास के जीवन से मुझे देश प्रेम, नित्रित्व और सत्भाव जैसे गुणों की सीख मिलती है भारत के इस सपूत को मेरा शत्शत्नमन धन्यवाद